आज की कथा है राजा के साथ हुआ अद्भुत खेल। आइए कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, एक राजा था, उसका नाम अर्जुन था। एक शाम वह अपनी राजधानी से दूर किसी शहर में होने वाले वार्षिक समारोह में भाग लेने के लिए गया। रास्ते में राजा को रात हो गई और वह अपने दरबारियों के साथ एक सराय में ठहरा। सराय का मालिक जब उसके स्वागत के लिए आया तो राजा उसे देखकर चौंक गया। राजा को महसूस हुआ कि उसने उस आदमी को कहीं देखा है। उसने उसे अपने करीब बुलाकर कौतूहल से पूछा, ऐसा लगता है कि मैंने तुम्हें पहले कहीं देखा है। क्या तुम बतला सकते हो कि तुम हमें कहाँ मिले थे? उसने आदरपूर्वक उत्तर दिया, यदि आप मुझे क्षमा करें तो मैं कहूँगा कि आपने मुझे आईने में देखा होगा। राजा ने कहा, क्या मतलब? तब उसने फिर कहा, श्रीमान, मुझसे अक्सर लोगों ने कहा है कि मेरी सूरत आपसे बहुत मिलती जुलती है। राजा गौर से उसके चेहरे को देखता रहा, फिर बोला, हाँ, तुम ठीक कहते हो, मैं भी यही महसूस करता हूँ। राजा के दरबारियों ने भी सहमति व्यक्त की। सचमुच उन दोनों की सूरत बहुत मिलती जुलती थी। राजा ने उसे अपने करीब बैठा लिया, फिर बोला, तुम्हारा नाम क्या है? महाराज, मेरा नाम अर्जुन है और मेरा जन्म फला तारीख को सुबह ग्यारह बजे हुआ था। सराय के मालिक ने उत्तर दिया। अरे, राजा विस्मय से उसकी ओर देखने लगा। नाम भी मेरा और जन्मतिथि भी वही। राजा अर्जुन के दरबारी भी आश्चर्य में डूब गए। फिर राजा ने आश्चर्य से पूछा, तुम पैदा किस जगह हुए थे? औरैया में। सराय के मालिक ने उत्तर दिया। यह सुनकर राजा के तो होश उड़ गए। उसे विश्वास नहीं हो रहा था, किंतु यह सच था। राजा भी औरैया में ही पैदा हुआ था। तुम्हारी पत्नी का क्या नाम है? राजा ने पूछा। तब सराय के मालिक ने बताया, महाराज, मेरी पत्नी का नाम मीना है। उससे मेरी शादी फला तारीख को हुई थी। तुम सच कह रहे हो? राजा ने और आश्चर्यचकित होते हुए पूछा।
जी हाँ महाराज। फिर राजा ने कहा, कमाल है, मेरी भी शादी इसी दिन हुई थी और मेरी पत्नी का नाम भी मीना ही है। राजा के साथ उसके दरबारी भी स्तब्ध थे इस संयोग पर। इस बार मंत्री ने उस आदमी से सवाल किया, तुम्हारे कितने बच्चे हैं? तब उसने कहा, मेरा एक ही लड़का है, मैंने उसका नाम विजय रखा है। सराय के मालिक का यह उत्तर सुनकर राजा अर्जुन घबरा गया, इसलिए कि उसका भी एक ही लड़का था और उसका नाम भी विजय था। अद्भुत संयोग है, मंत्री के मुंह से निकला। फिर राजा ने पूछा, आश्चर्य है कि मैं तुमसे पहले कभी नहीं मिला, तुम इस सराय को कब से चला रहे हो? सराय के मालिक ने बताया, श्रीमान, मैंने यह काम बीस सालों से शुरू किया था फला तारीख को, और ठीक उसी दिन मैं यहाँ का राजा बना था। आश्चर्य, महान आश्चर्य। और यह बात भी कम आश्चर्यजनक नहीं थी कि इससे पहले हम कभी नहीं मिले, राजा ने कहा। तब सराय का मालिक नम्र स्वर में बोला, नहीं श्रीमान, हम इससे पहले भी मिल चुके हैं। राजा अर्जुन ने आश्चर्य से पूछा। तब सराय के मालिक ने बताया, एक बार बीस साल पहले फला तारीख को और एक बार दस साल पहले फला तारीख को, और दोनों ही बार हम दोनों को ही वीरता पदक मिले थे। सराय के मालिक अर्जुन ने राजा अर्जुन को अपने वे दो पदक भी दिखलाए, जिसे देखते ही राजा अर्जुन बोल पड़ा, ऐसे ही पदक मुझे भी मिले थे। फिर राजा अर्जुन और सराय के मालिक अर्जुन में और भी काफी बातें हुई और राजा अर्जुन ने उसे शहर में होने वाले वार्षिक समारोह में शामिल होने का निमंत्रण दिया और वहां से चला गया। चलते समय राजा अर्जुन ने अपने मंत्री से कहा, देखो, मैंने अपने इस हमनाम को, अपने इस हमशक्ल को विशेष इनाम देने का फैसला किया है, इसलिए ध्यान रखना कि कल समारोह में इसे सम्मान पूर्वक मेरे पास लाया जाए। दूसरे दिन समारोह शुरू हुआ तो राजा अर्जुन ने अपने मंत्री से सराय के मालिक के बारे में पूछा। मंत्री ने अपने नौकरों को उसे ढूंढने के लिए भेजा, किंतु वह कहीं दिखाई नहीं पड़ा।
राजा अर्जुन देर तक उसकी प्रतीक्षा करता रहा, किंतु वह जब फिर भी न आया तो राजा अर्जुन ने उसे तलाश करने का आदेश दिया। फिर मंत्री उसकी तलाश में उसी सराय के लिए चल पड़ा। सराय पहुंचकर पता चला कि किसी ने उस सराय के मालिक अर्जुन को गोली मार दी है और वह बुरी तरह घायल है। राजा अर्जुन ने जब यह खबर सुनी तो वह बहुत परेशान हुआ और उसने मंत्री को आदेश दिया कि सराय के मालिक को बचाने की पूरी कोशिश की जाए, उसे बड़े से बड़े वैद्य को दिखाया जाए, उसके इलाज का सारा खर्चा सरकारी खजाने से उठाया जाए। किंतु सराय के मालिक अर्जुन को बचाया ना जा सका। जब राजा को उसकी मौत के बारे में पता चला तो उसे गहरा आघात पहुंचा। उसने दुखी स्वर में मंत्री से कहा, मैं अपने हमशक्ल की शव यात्रा में शामिल होना चाहता हूं। राजा यह वाक्य पूरा भी नहीं कर पाया कि गोली चलने की आवाज आई और देखते ही देखते राजा का शरीर निष्प्राण हो गया। उस दिन राजा के भी हत्या कर दी गई थी और राजा का शव भी ठीक उसी समय उठा जबकि सराय के मालिक का शव उठा।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।